Madhya Pradesh के बड़वानी से हैरान करने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां भीड़भाड़ वाले इलाके में मौजूद एक टायर की दुकान में भीषण आग लग गई। आग लगने की वजह साफ नहीं हो पाई, लेकिन तीन मंजिला वाली इमारत की दूसरी मंजिल से आग की लपटें उठती हुई दिखाई दी। इमारत की खिड़कियों से धुएं का गुबार दूर से दिखाई दिया। आग लगने से लाखों के नुकसान का अनुमान जताया गया। सूचना मिलने पर पुलिस और दमकल की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया गया।
उत्तर प्रदेश के बाहुबली मुख्तार अंसारी की एक और संपत्ति जब्त कर ली गई। गाजीपुर में उनकी पत्नी के नाम पर बन रहे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में पुलिस की टीम पहुंची और पूरे गाजे बाजे के साथ बिल्डिंग कुर्क किए जाने की जानकारी दी।
और इसी ऐलान के साथ पुलिस की टीम ने गाजीपुर में बन रहे इस शॉपिंग कॉम्प्लेक्स की बिल्डिंग को कुर्क कर दिया।
गैंगस्टर एक्ट की धारा चौदह एक के अंतर्गत कुर्क किया जाता है।
दावा किया गया कि इसकी कीमत करीब तीन करोड़ के आसपास थी, जिसे मुख्तार अंसारी अपनी पत्नी अफशां अंसारी के नाम पर बना रहा था। इससे पहले गाजीपुर के लाल दरवाजा चौक पर बन रही इस इमारत को जब्त करने के लिए पुलिस की एक टीम ढोल नगाड़ों के साथ वहां पहुंची, जहां लाउडस्पीकर के जरिए संपत्ति के कुर्क होने की जानकारी दी गई।
सुनो सुनो सुनो।
इसके लिए उन लोगों ने पूरी बिल्डिंग का चक्कर लगाते हुए मुनादी की, साथ ही इमारत के जब्त होने का पोस्टर भी चिपका दिया। इस दौरान किसी भी तरह के हंगामे से बचने के लिए पुलिस के कई जवान वहां मौजूद रहे।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के ऐलान के बाद राज्य में स्कूल खोलने की तैयारियां तेज हो गई हैं। एक दिन पहले ममता बनर्जी ने राज्य में सोलह नवंबर से नौवीं से बारहवीं क्लास में पढ़ने वाले छात्रों के लिए स्कूल खोले जाने की घोषणा की थी।
जिसके बाद स्कूलों में साफ सफाई और कोरोना से बचाव के लिए दूसरे इंतजाम किए जाने लगे, जिसकी कुछ तस्वीरें कोलकाता के एक निजी स्कूल से भी सामने आई, जहां स्कूल के मेन गेट और बसों से लेकर टॉयलेट तक को सैनिटाइज किया गया। क्लासरूम में मौजूद कुर्सियों और मेजों की भी साफ सफाई की गई।
क्लास में कम बच्चे बैठेंगे, ये सब और भी जो भी प्लानिंग्स हैं, वॉशरूम साफ करना, कॉरिडोर में एक तरफ से बच्चे जाना।
इन सब के अलावा स्कूल के अंदर जाने के लिए फर्श पर गोल घेरे बनाए गए ताकि छात्र एक दूसरे से दूरी बनाए रखने का ध्यान रखें। बस की एक सीट पर एक ही छात्र बैठे, इसके लिए भी सीटों पर क्रॉस के निशान बने दिखे। स्कूल में इधर उधर जाते वक्त छात्र कोरोना नियमों की अनदेखी ना करें, इसके लिए स्कूल प्रबंधन की तरफ से जगह जगह पोस्टर चिपका दिए गए।
अमेरिकी राज्य कैलिफोर्निया तूफान के बाद अब बर्फबारी की मार झेल रहा है। मौजूदा वक्त में कैलिफोर्निया छब्बीस साल के सबसे भयानक तूफान से जूझ रहा है, जिसकी वजह से वहां भारी बारिश हो रही है। कई इलाकों में बाढ़ के हालात बन गए।
लेकिन अब बर्फबारी ने लोगों की मुसीबतों को और बढ़ा दिया है। नेवादा के पहाड़ों के आसपास बसे इन इलाकों में इतनी बर्फबारी हुई कि दो राज्यों को जोड़ने वाला मुख्य हाईवे पूरी तरह बंद हो गया। बर्फ की मोटी परत के बीच लोगों की गाड़ियां भी फंस गईं, जो कि कई इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी रहा। तेज हवाओं की वजह से कई पेड़ जमीन से उखड़ गए और गाड़ियों पर गिर गए। कई रिहायशी इलाकों में भारी नुकसान हुआ।
And all of a sudden, we felt the It felt like an earthquake. The house just moved. There was a thud.
दावा किया गया कि तूफान की वजह से करीब तीन लाख अस्सी हजार लोगों के घरों की बिजली चली गई। कई इलाकों में जमीन खिसकने से रास्तों पर असर पड़ा, जबकि तूफान के भयानक मंजर को झेल चुके लोग दहशत में नजर आए।
Keeping that water out as much as possible, trying to keep that barrier up.
दावा किया गया कि कैलिफोर्निया की राजधानी सैक्रामेंटो में एक दिन में हुई बारिश के अब तक के सारे रिकॉर्ड टूट गए। मौसम विभाग ने अभी और बारिश और अचानक बाढ़ आने के खतरे की चेतावनी दी है।
यूपी के कानपुर से डरा देने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां रुई के एक गोदाम में अचानक आग लग गई। बताया गया कि जिस वक्त आग लगी उस वक्त कुछ कर्मचारी गोदाम में मौजूद थे, जिन्हें समय रहते बाहर निकाल लिया गया।
लेकिन तब तक गोदाम में रखी रुई तेजी से आग पकड़ चुकी थी। दूर से ही आग की लपटें दिखाई दी, जिसके बीच काले और घने धुएं का गुबार आसमान की तरफ उठता नजर आया। आग लगने की खबर मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और लोगों को वहां से हटाया गया। आग की सूचना मिलने पर आसपास के इलाके से एक के बाद एक दमकल की कई गाड़ियां मौके पर पहुंचने लगीं। कुछ पुलिस वाले आग पर पानी की बौछार डालकर उसे बुझाने की कोशिश करते नजर आए। दावा किया गया कि दो घंटे की मशक्कत के बाद आग को बुझा दिया गया।
ये कोपरगंज के सामने एक ये गोडाउन था रुई का, इस पर आग लगी, कोई कैजुअलिटी नहीं हुई।
बताया गया कि शॉर्ट सर्किट की वजह से गोदाम में आग लगी थी। गनीमत यह रही कि वहां मौजूद लोग हादसे की चपेट में नहीं आए,
उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी से चौंकाने वाली कुछ तस्वीरें सामने आई। वहां दो सांड लड़ते लड़ते फर्नीचर की एक दुकान में जा घुसे। जिस वक्त वो दुकान में घुसे वहां कुछ लोग अपने काम में जुटे थे।
जिन्हें सांडों के दुकान में घुसने से पहले वहां से भागने का मौका भी नहीं मिला। सांडों की इस तरह की लड़ाई का जो वीडियो सामने आया उसमें साफ दिखा कि सड़क से गुजर रहे ट्रैफिक के बीच एक सांड ने दूसरे को लड़ते लड़ते सड़क किनारे गिरा दिया। इस लड़ाई में वहां खड़ी एक मोटरसाइकिल गिर गई और वहां मौजूद लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। सांडों की लड़ाई यहीं खत्म नहीं हुई, वो फर्नीचर की एक दुकान में घुस गए, जिन्हें देखकर वहां काम कर रहे लोग दहशत से भर गए। वीडियो में सफेद टी शर्ट पहना एक आदमी अपनी जान बचाने के लिए घबराया हुआ बाहर की तरफ भागता दिखा। वो इतनी हड़बड़ी में था कि घुटनों के बल गिर गया। वो फिर उठा और वहां से भाग निकला। जैसे तैसे दुकान में मौजूद लोगों ने अपनी जान बचाई, लेकिन सांडों का गुस्सा था कि ठंडा होने का नाम ही नहीं ले रहा था। ऐसे में दुकान में नुकसान का खतरा बरकरार रहा। इन हालात में उन सांडों को बाहर निकालने के लिए लोगों ने लकड़ी के कुछ टुकड़े उनकी तरफ फेंके। जब इससे भी सांड बाहर नहीं निकले तो उन पर पानी डाला गया। बताया गया कि सांडों की इस लड़ाई में दुकान में काफी टूट फूट हुई और दुकान मालिक का काफी नुकसान हुआ।
यूपी के आगरा में बीजेपी युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने आर बी एल पहुंचकर प्रदर्शन किया। बीजेपी युवा मोर्चा कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन के दौरान पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने वाले छात्रों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। Madhya Pradesh के उमरिया में पुलिस ने हत्या के आरोप में एक महिला के लड़के को गिरफ्तार कर लिया। आरोप है कि मां से अवैध संबंध के शक में लड़के ने एक आदमी की लाठी से पीट पीट कर हत्या कर दी। आगरा के एक इंजीनियरिंग कॉलेज में तीन छात्रों को पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाने के आरोप में कॉलेज प्रशासन ने निलंबित कर दिया।
यू पी के कौशाम्बी में एक घर में खाना बनाने के दौरान सिलेंडर में आग लगने से अफरा तफरी मच गई। हालांकि पुलिस और आसपास के लोगों की मदद से आग को बुझा लिया गया, लेकिन इस दौरान घर में आग फैलने से घर में रखा काफी सामान जल गया। यू पी के पीलीभीत में पर्स चोरी के आरोप में दो महिलाएं आपस में भिड़ गई। इस दौरान बीच सड़क पर जमकर मारपीट और हंगामा हुआ। यू पी के कौशाम्बी में दो सांड आपस में भिड़ गए और लड़ते लड़ते एक फर्नीचर की दुकान में घुस गए। इस दौरान दुकान के अंदर मौजूद लोगों ने भागकर अपनी जान बचाई। गनीमत ये रही कि इस भगदड़ में कोई घायल नहीं हुआ। दिल्ली के रोहिणी में साइबर सेल ने दो फर्जी कॉल सेंटर का पर्दाफाश करते हुए छियालीस महिलाओं समेत तिरपन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। ये लोग फर्जी कॉल सेंटर के जरिए लोगों से ठगी किया करते थे। बिहार के बेगूसराय में ट्रक से लाई जा रही शराब की एक बड़ी खेप को जब्त करते हुए पुलिस ने आरोपी ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली पुलिस ने ठक ठक गैंग के तीन बदमाशों को गिरफ्तार कर उनके पास से पंद्रह लाख कैश और एक स्कूटी जब्त की। ये बदमाश दिल्ली एन सी आर में लूट की कई वारदातों को अंजाम दे चुके हैं। मुंबई पुलिस ने समीर वानखेड़े की जासूसी मामले में अपनी रिपोर्ट दाखिल करते हुए जासूसी के आरोपों को गलत बताया। तमिलनाडु के कल्लाकुरिची में पटाखों की दुकान में भीषण आग लगने से पांच लोगों की मौत हो गई। गुरुग्राम में सरेआम फायरिंग कर बदमाश एक शराब की दुकान से चालीस हजार रुपए लूट कर फरार हो गए। सोहना चौक के पास बदमाशों ने शराब की दुकान में फायरिंग की और लूट को अंजाम देकर फरार हो गए। यू पी के हाथरस में एक होटल के कर्मचारी और ग्राहक आपस में भिड़ गए। इस दौरान खाने पर हुए विवाद के बाद दोनों पक्षों में जमकर मारपीट हुई।
अयोध्या दौरे पर गए केजरीवाल ने उत्तर प्रदेश के लोगों